नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ साथियों, बताना चाहेंगे आपको पीजीटी जो कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स है उनके लिए वैकेंसी जारी हो चुकी है और यहाँ तक कि टीचिंग के साथ में NON TEACHING पदों की संख्या भी बहुत अच्छी है। जी हाँ साथियों, अंतिम तिथि के कितने दिन बचे हैं और कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है, कहाँ से ये फॉर्म निकला है, क्या एज क्राइटेरिया है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, यहाँ तक कि NON TEACHING को बाद में बताएंगे, लेकिन टीचिंग जो पोस्ट है उसके लिए पहले हम आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में कवर करेंगे और बताना चाहेंगे देश भर से क्या अभ्यर्थी सभी एलिजिबल है, क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, किस राज्य में अप्लाई करना है। वैकेंसी वैसे बताना चाहूँगा परमानेंट वैकेंसी है, वेतन भी अच्छा खासा है। जी हाँ साथियों, और बताना चाहेंगे शिक्षा संबंधित जानकारी पाने के लिए और यहाँ तक कि महत्वपूर्ण अपडेट्स पाने के लिए शिक्षक भर्ती और यहाँ तक कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षाओं की यदि तैयारी कर रहे हैं तो हर प्रकार के अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन ऑन करें। तो चलिए शुरू करते हैं, आखिरकार ये अपडेट्स कहाँ से निकली है और कितने पदों पर ये वैकेंसी होने वाली है। तो बताना चाहूँगा साथियों, देख सकते हैं वैकेंसी नोटिस है, एडवर्टाइजमेंट नंबर जो कि five slash two thousand twenty four निकली हुई है और इसमें क्लियरली लिखा हुआ the opening date of and closing date for receipt of online applications as are under, यानी कि साथियों ओपनिंग जो डेट है सबमिशन ऑनलाइन एप्लीकेशंस की वो 19 मार्च 2024 से शुरू हो चुकी है दोपहर 12 बजे से, और अंतिम तिथि आप देख सकते हैं 17 अप्रैल 2024 अंतिम तिथि दी गई है इसकी, रात को 12 बजे ग्यारह बजकर उनसठ मिनट ये टाइम देख सकते हैं आप। जी हाँ साथियों, सत्रह सत्रह अप्रैल इसकी अंतिम तिथि है। बताना चाहेंगे कहां से ये वैकेंसी निकली है, तो साथियों देख सकते हैं आप ये dsssb यानी कि साथियों Delhi subordinate services selection board, यानी कि साथियों ये वैकेंसी dsssb से निकली है जो कि दिल्ली सरकार के उसमें आती है, government of and city of Delhi, जो कि 5 मार्च 2024 को नोटिस और एप्लीकेशन रिलीज हुई थी, लेकिन जो फॉर्म स्टार्टिंग हुए थे एप्लीकेशन के वो आप देख सकते हैं 19 मार्च 2024 से फॉर्म शुरू हुए थे। ये साथियों देख सकते हैं एडवर्टीजमेंट संख्या है। और बात करें पदों की संख्या की, तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे टीचिंग पदों के बारे में। तो टीचिंग पदों में साथियों आप देख सकते हैं PGT informatics and practices computer applica computer science के लिए है, पीजीटी इंग्लिश है, पीजीटी संस्कृत है, पीजीटी म्यूजिक है, पीजीटी पेंटिंग है। यानी कि साथियों बताना चाहेंगे कुल मिलाकर के इसमें पीजीटी लेवल पर यह वैकेंसी है, यानी कि कह सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स। जी हाँ, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए ये वैकेंसी निकली है जो कि काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छा सुनहरा अवसर है। यदि आप पीजीटी लेवल से या Master degree आपके पास में है, बीएड डिग्री है, और आपने कुछ और भी किया हुआ है Master degree से अलावा तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें टेट ctet अनिवार्य नहीं होता है। जी हाँ साथियों, बताना चाहेंगे इसमें टेट ctet नहीं होता है पीजीटी में। और मैं आपको क्वालिफिकेशन आगे बता दन बताना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले हम इन इनमें जो पदों की संख्या है उस पर थोड़ा सा विचार कर लेते हैं। आप देख सकते हैं पीजीटी इंग्लिश की बात करें तो पीजीटी इंग्लिश में साथियों नौ वैकेंसी है, PGT informatic practice computer science में तीन वैकेंसी है, पीजीटी संस्कृत में तीन वैकेंसी है, पीजीटी म्यूजिक में एक है, पीजीटी पेंटिंग में छह वैकेंसी है। जी हाँ, बहुत अच्छा गोल्डन सुनहरा, यदि आप भी इच्छुक है, योग्य अभ्यर्थी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। चलिए जान लेते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर दसवीं पास से लेकर के पोस्ट graduation तक वैकेंसी निकली हुई है, जो कि आप देख सकते हैं, जो कि NON TEACHING पदों में भी शामिल है, जो कि वेटनरी एंड लाइवस्टॉक इंस्पेक्टर है, कैंटीन अटेंडेंट है, सेल्समैन ग्रेड वन है, जनरल कॉरेस्पॉन्डेंट असिस्टेंट है, स्टोर कीपर अकाउंटेंट असिस्टेंट है, और उसके बाद में बात करें हम असिस्टेंट आर्किटेक्ट है, असिस्टेंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर में है, चेयर साइड असिस्टेंट है, डेंटल मैकेनिक है, dental operating room assistant grade third से है, ईसीजी टेक्नीशियन है, स्टैटिकल असिस्टेंट है, वेल्डर है, असिस्टेंट डायरेक्टर है हॉर्टिकल्चर में। बात करें लेबोरेटरी असिस्टेंट है, पब्लिक हेल्थ नर्सिंग ऑफिसर है, बीसीजी टेक्नीशियन है, असिस्टेंट कम्युनिटी ऑर्गेनाइजर है, असिस्टेंट सैनिटरी इंस्पेक्टर है, स्टेनोग्राफर ग्रुप डी है, केयर टेकर मेल है, केयर टेकर फीमेल है, house father matron only for male के लिए है, जो कि इसमें क्लियरली लिखा हुआ है। नर्सिंग ऑर्डरली है, फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर है, फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर फीमेल है, इन्वेस्टिगेटर है, प्रोटेक्शन ऑफिसर है, डाइटिशियन है, फिजियोथेरेपिस्ट है, इंस्पेक्टिंग ऑफिसर है, instructor civil defence technical assistant है, लेबोरेटरी अटेंडेंट है, ड्राफ्ट्समैन ग्रेड टू है और सैंपल कैरियर है। तो साथियों देख सकते हैं लेबर ऑफिसर, असिस्टेंट आर्कोलॉजिस्ट है और जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल लाइब्रेरियन है, TGT कंप्यूटर साइंस के पद भी शामिल है। जी हाँ, बताना चाहेंगे आपको, आप देख सकते हैं TGT कंप्यूटर साइंस के पद इसमें दिए हुए हैं, जो कि इसमें पचपन पद इसमें दिए हुए हैं। बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है साथियों। जूनियर असिस्टेंट है, जूनियर लेबोरेटरी एनालिस्ट है, प्रोग्रामर है और भी बाकी के यदि पर्सनल असिस्टेंट हिंदी के लिए चाहिए, पर्सनल असिस्टेंट है, पर अकाउंट्स असिस्टेंट है, जो कि साथियों कुल मिलाकर के चौंसठ वैकेंसीज है और कुल मिलाकर के बहुत ही अच्छी संख्या में ये वैकेंसी होने वाली है, जो कि आप देख सकते हैं चौदह सौ निन्यानवे टोटल पोस्ट पे वैकेंसी है। इसमें पीडब्ल्यूडी महिलाओं समेत आरक्षण के लिए भी इसमें बहुत ही अच्छी इसमें वो दी हुई है। तो देख सकते हैं D triple S B online dot nic dot in इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आपको आवेदन करना है। पूरी जानकारी नोटिफिकेशन आपको वहीं पर प्राप्त हो जाएगी। जी हाँ साथियों, बताना चाहेंगे और भी महत्वपूर्ण बात, यदि आप सरकारी रिजल्ट पर जाओगे तो वहां पर भी आपको पता लग जाएगा, वहां पर भी वैकेंसी अवेलेबल हो चुकी है, आ चुकी है। एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। सबसे पहले यदि हम बात करें पीजीटी की क्वालिफिकेशन की, तो पीजीटी क्वालिफिकेशन एक बार मैं बताना चाहूँगा आपको, उससे पहले देख लेते हैं पीजीटी साइंस के लिए क्या है। PGT informatic practice and computer science के लिए तो देख सकते हैं डिपार्टमेंट ये है न्यू दिल्ली म्युनिसिपल काउंसिल यानी कि एनडीएमसी में ये वैकेंसी है। और इसकी जो अंतिम तिथि है इसमें देख सकते हैं आप, ये वैकेंसी कैस कितनी कितनी है इसमें अनरिजर्व के लिए तीन है, ओबीसी नहीं है, एससी नहीं है, एसटी भी नहीं है। इसमें टोटल तीन वैकेंसी साथियों दी हुई है, जिसमें कि BE, B tech, computer science, computer, MC, MSc, इनमें से होना चाहिए आपके पास में कुछ कुल मिला करके एक दो तीन चार पाँच और यहाँ तक कि छः, इसमें छः क्वालिफिकेशन दी हुई है। और साथ में साथियों graduate with bachelor of education यानी कि बीएड भी आपकी इसमें होनी चाहिए। जी हाँ, इसमें क्योंकि इसमें बीएड कंपलसरी मांगी गई है, बिना बीएड का आप आवेदन नहीं कर सकेंगे। और साथियों इसका यदि वेतन की बात करें पे स्केल की, तो सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये से एक लाख देख सकते हैं आप, सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख यानी कि डेढ़ लाख की समथिंग इसमें वैकेंसी होने वाली है। ग्रुप बी के according non ministerial non gazetted इसमें ये वैकेंसी है। एज की बात करें तो 18 से 32 साल तक इसमें एज दी हुई है, मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 32 साल। और एज में रिलैक्सेशन मिलेगा यदि आप किसी कैटेगरी से है। लेकिन बताना चाहूँगा क्लियरली आपको साथियों, ये वैकेंसी जो निकली हुई है ये साथियों पीजीटी लेवल के लिए है और इसमें सिर्फ अनरिजर्व वैकेंसी है, तो आप एक बार क्लियरली चेकआउट करें। यदि आप कैटेगरी से है तो भी आप जनरल से आवेदन कर सकते हैं। यदि आप दिल्ली से बाहर से हैं, अदर स्टेट से है, तो भी आप आवेदन करेंगे तो जनरल से ही कहलाएंगे। जी हाँ, और बताना चाहेंगे पीजीटी इंग्लिश की बात करें तो पीजीटी इंग्लिश में साथियों अनरिजर्व के लिए तीन वैकेंसी है, ओबीसी के लिए दो है, एससी के लिए दो है, एसटी के लिए एक है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक है, टोटल नौ वैकेंसीज इसमें है। और साथियों बताना चाहेंगे इसमें पीडब्ल्यूडी या फिर पीडब्ल्यूबीडी या फिर डिसेबिलिटीज कैंडिडेट्स और किसी के लिए इसमें वैकेंसी नहीं है, सिर्फ इसमें नौ वैकेंसी अवेलेबल की गई है। और आप देख सकते हैं इसमें Master degree होनी चाहिए आपके पास में, और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं दिया हुआ है कि परसेंटेज इतनी चाहिए। शायद साथियों मिनिमम मार्क्स पे भी यदि आपने पोस्ट ग्रेजुएट पास किया हुआ है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एग्जामिनेशन होगा। और साथ में देख सकते हैं इसमें साथियों डिजायरेबल में भी देख लेते हैं एक बार, थ्री इयर्स एक्सपीरियंस और non teaching in a college या फिर हायर सेकेंडरी स्कूल या फिर high school in concern subject. बताना चाहेंगे इसमें साथियों टैट ctet इसमें अवेलेबल नहीं किया गया है, इसमें मान्य नहीं दिया गया है। और, और इसमें और बात करें तो हम इसमें साथियों having obtained PhD degree in the subject concern from recognise university, यदि आपके पास में पीएचडी आपने की हुई है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। अच्छा सुनहरा अवसर है। और बाकी की जानकारी आप पता कीजिए, आप खुद भी एक बार इस नोटिफिकेशन को पढ़िए, वेबसाइट पर बता चुका हूं। आवेदन करने से पहले आपको ध्यानपूर्वक नोटिफिकेशन जरूर पढ़नी होती है। मैं अपने हर एक वीडियो में ऐसा ही बताता हूं ताकि आपको आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट ना हो या फिर कोई भी कमी उसमें ना हो सके। तो देख सकते हैं साथियों, आप इसका भी पे स्केल देख सकते हैं, सैंतालीस हज़ार छः सौ से लगभग डेढ़ लाख रुपए के समथिंग इसमें इसका भी पे स्केल होने वाला है। और नहीं साथियों, इसमें मैं बताना चाहूँगा आपको, आप देख सकते हैं इसमें, हाँ साथियों, लगभग एक लाख इक्यावन हज़ार के समथिंग ये पे स्केल है इसका। और इसमें यदि एज की बात करें तो 18 से 36 इयर्स मांगी गई है, यानी कि मिनिमम एज आपकी 18 होनी चाहिए और मैक्सिमम 36 है। और इसमें क्लियरली लिखा हुआ है गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए एज में रिलैक्सेशन होगा, जो कि आप देख सकते हैं टीचिंग इन यूनिवर्सिटीज़ में। यदि आप एक्स सर्विस मैन से है तो भी आपको इसमें आवेदन, इसमें साथियों छूट मिल सकेगी एज में। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो Master degree होनी चाहिए और साथ में संस्कृत में होनी चाहिए, जिस सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो मैं बता रहा और देख सकते हैं म्यूजिक के लिए भी सेम डिग्री है, एमए आपका होना चाहिए म्यूजिक में, या फिर एमए मास्टर ऑफ म्यूजिक होनी चाहिए, या फिर संगीत अलंकार म्यूजिक। ये देख सकते हैं इतने सारी डिग्री डिप्लोमा इसमें दिए हुए हैं, इनमें से यदि आप एक, एक भी है आपके पास तो आप आवेदन कर सकते हैं। इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थियों को चांस है पूरे देश भर से आवेदन कर सकते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि कहीं से कोई आवेदन नहीं कर सकता, अदर स्टेट से, या फिर कोई रेस्ट्रिक्शंस दिया हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। साथियों, अंतिम तिथि 17 अप्रैल 2024 है। पूरी जानकारी आपको D triple S B online dot उस पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, वहीं से पता लगेगी, तभी आपको आवेदन करना है। बिना पूरी जानकारी पढ़े आपको आवेदन नहीं करना है। जी हाँ साथियों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।